यूट्यूब का लोगो बनाना हो या फिर यूट्यूब का बैनर बनाना हो, चाहे आप किसी भी सोशल मीडिया के लिए बैनर बनाना चाहते हो या फिर अपने यूट्यूब चैनल के लिए एक अच्छा सा अट्रैक्टिव थंबनेल बनाना चाहते हैं, तब ऐसे में आपको एक फ़ोटो लेना होगा और उस फोटो का बैकग्राउंड आपको चेंज करना होगा। That means कि आपको फ़ोटो को PNG में कन्वर्ट करना होगा, तभी आप अपने बैनर में अपने फ़ोटो का यूज कर सकते हैं। तो इंटरनेट पे बहुत सारे टूल्स अवेलेबल है जिसकी मदद से आप फ़ोटो को PNG में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को बता चुका हूं कि फ़ोटोशॉप से PNG में कैसे कन्वर्ट करते हैं। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं को दो ऐसे वेबसाइट के बारे में बता जहां पे आप बस एक क्लिक में अपने फ़ोटो को PNG में कन्वर्ट कर सकते हैं। गाइस, ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है जिनको PNG में कन्वर्ट करना या फिर फ़ोटोशॉप यूज करना नहीं आता है कि किस तरीके से हम फ़ोटोशॉप का यूज करते हैं या फिर किसी भी प्रकार का टूल को यूज करना हो। सबसे पहले आपको उसे सीखना होगा कि कैसे रिमूव किया जाता है और इसमें बहुत ज़्यादा आपका टाइम भी वेस्ट होगा। तो ये वेबसाइट जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, ये आप लोगों के लिए टाइम भी वेस्ट नहीं करेगा और एक क्लिक में आप बस अपने फ़ोटो को PNG में कन्वर्ट कर सकते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए, बगल में बेल आइकन है उसे प्रेस कीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली वेबसाइट है remove.bg। Guys, मैं इस वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहां पे क्लिक करके डायरेक्ट आप इस वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं। तो जैसे ही इस वेबसाइट पे विजिट कीजिएगा, आपके सामने यहाँ पर आपको अपलोड इमेज का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। जिस भी इमेज को आप PNG में कन्वर्ट करना चाहते हैं आप उस इमेज को यहाँ पे अपलोड करेंगे। उससे पहले गाइज आपको इसमें साइन अप करना होगा। तो चलिए हम साइन अप कर लेते हैं। यहाँ पे इजीली गूगल का ऑप्शन दिया गया है, तो आप अपने गूगल से इसमें साइन अप कर सकते हैं। सबसे पहले चलिए साइन अप पे मैंने क्लिक कर रहा हूँ और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं Google with continue with Google पे आपको क्लिक करना है, या फिर आप ये इसमें फिल अप करके भी आप साइन अप कर सकते हैं। तो मेरे पास ईमेल आईडी है, मैं उससे चलिए मैं अपने ईमेल आईडी से इस पर क्लिक कर चुका हूँ और ऑटोमेटिक से ये देख सकते हैं मेरा जो है वेबसाइट इसको एग्री करने के लिए बोल रहा है। तो आप इसको वेबसाइट पे एग्री कीजिए और साइन अप पे क्लिक कीजिए। तो गाइस देख सकते हैं मैं इस वेबसाइट में साइन अप हो चुका हूं और नीचे यहां पर क्लिक जैसे ही स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहां पर आपको अपलोड इमेज का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप जिस भी इमेज को PNG में कन्वर्ट करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट कीजिए। तो मैं डेस्कटॉप पे एक फ़ोटो रखा हूँ, इसको सिलेक्ट करता हूँ।
तो देख सकते हैं वो इमेज यहाँ वेबसाइट पे अपलोड हो रहा है। तो गाइज मैंने उस इमेज को बस यहाँ पर अपलोड किया हूँ और 3 से 4 सेकंड के वेट करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं ऑटोमेटिक से ये PNG में कन्वर्ट हो चुका है। कोई भी मुझे टूल सीखने की ज़रूरत नहीं है और आपको टाइम वेस्ट भी करने की ज़रूरत नहीं है। बस आप एक क्लिक में अपने इमेज को PNG में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर गाइज देख सकते हैं ये डाउनलोड HD और यहाँ पे डाउनलोड। तो चलिए मैं यहाँ पे फुल डाउनलोड HD पे क्लिक करता हूँ। तो गाइज इस वेबसाइट पर आप एक ही इमेज को PNG में बना सकते हैं और उसके बाद आप नहीं बना सकते हैं, इसको ख़रीदना पड़ेगा। थोड़ा सा वेट कीजिए, अगली जो मैं वेबसाइट बताने वाला हूं उस पर आप फ्री में कर सकते हैं, लेकिन एक दिन में आप 4 ही इमेज को PNG में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो गाइज देख सकते हैं वह इमेज जो था वह मेरा यहाँ पर 4.3 MB का। चलिए मैं उसको ओपन करके आप लोगों को दिखला देता हूँ उसकी क्वालिटी। तो गाइज इसकी क्वालिटी देख सकते हैं, ठीक ठाक क्वालिटी है, लेकिन गाइज इसकी जो क्वालिटी है वो HD में नहीं है। ये देख सकते हैं मैं जैसे ही इसको जूम कर रहा हूँ ये फट जा रहा है। तो गाइज अब हम आप लोगों को सेकंड वेबसाइट के बारे में बताते हैं जिसका नाम है stickermule.com। देख सकते हैं यहाँ पर मैं ऑलरेडी इसमें लॉगिन हो चुका हूँ और लॉगिन करने के बाद आपको सिंपली अपलोड अ फोटो पे क्लिक करना है और फिर से उस इमेज को सिलेक्ट करना है जिसको आप PNG में कन्वर्ट करना चाहते हैं। गाइज यहाँ पर देख सकते हैं वो इमेज यहाँ पर अपलोड हो रहा है। और गाइज मैं इस वेबसाइट को पर्सनली यूज करता हूँ और इससे जो इमेज डाउनलोड होता है वो बिल्कुल ही HD quality में होता है। आप इसको अपने थंबनेल और बैनर में आसानी से यूज कर सकते हैं। इसकी क्वालिटी बहुत ही अमेजिंग है। गाइज कुछ ही सेकंड बाद प्रोसेसिंग होने के बाद आपके सामने आपका फ़ोटो PNG में कन्वर्ट होकर के आ चुका है। सिंपली आपको डाउनलोड पर क्लिक करना है। डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद आपको डाउनलोड फुल इमेज पर फिर से क्लिक करना है। गाइज यहाँ पर देख सकते हैं वो इमेज जो PNG में मैंने कन्वर्ट करा है वो यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। चलिए अब हम इसको ओपन करके आप लोगों को इसकी क्वालिटी दिखला देता हूँ। तो इसकी जो क्वालिटी है गाइज वो पहले वाले वेबसाइट से कई गुना बेहतर है। तो I hope guys ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.